किद्यान सपनों की उडान उम्र भढ़ाने वाला पेड एक बार तुर्किस्तान की बादशा को अख़बर की बुल्दी की परिक्षा लेने का विचार आया उसने एक दूट को पत्र देकर सिपाईयों के साथ दिल्ली भेजा पत्र का मजबून कुछ इस प्रकार था अख़बर शाप मुझे सुनने में आया है कि आपकी भारत वर्ष में कई ऐसे पेड पैदा होते हैं जिसके पत्र को पढ़ कर विचार मगन हो गए फिर कुछ देर तक बीरबल से राय मशुरा कर उन्होने सिपाईयों सहित उस दूट को कैद कर एक सुद्रिण के लिए में बंद करवा दिया इस प्रकार कैद हुए उनको कई दिन बीट गए तो बाच्छा अकवर बीरबल को लेकर उन कैदियों को देखने गए बाच्छा को देख कर उनको अपनी मुक्त होने की आशा हुई परन्तु यह बात निर्मूल थी बाच्छा उनके पास पहुचकर बोले तुम्हारा बाच्छा जिस वस्तु को चाहता है वह मैं तब तक उसे नहीं दे सकूँगा जब तक कि इस सुद्रण के लिए की एक दो इट न देह जाए उसी वक्त तुम लोग आजाद किये जाओगे खाने पीने की तुम्हें कोई तकलीप नहीं होगी मैंने उनका यथाचित प्रभंध करवा दिया है इतना कहे कर बाच्चा चले गए परन्तु कैदियों की चिंता और भड़ गए वह अपने मुक्त हुने के उपाय सोचने लगे उनको अपने स्वदेश की सुखों को याद कर बड़ा दुखोता था वह कुछ देर तक इसी चिंता में डूबे रहे अन्त मैवे इश्वर की बंदना करने लगे हे भगवान क्या हम इस बंदन से मुक्त नहीं की जाएंगे क्या हमारा जन्द इस किले में बंद रहकर कश्ट भूगनी के लिए हुआ है आप तो दीना नात है अपना नाम याद कर हम असहायों की भी सुध लीजिए इस प्रकार मैं नित्र प्रात्ना करने लगे अन्त में उनकी प्रात्ना का असर हुआ इश्वर की क्रपा हुआ एक दिन बड़े जोरों से भुकम पाया और किले का कुछ भाग भुकम के कारण धरशाई हो गया सामने का परवधी तूट कर चपना चूर हो गया इस खटना के पस्चात दूट ने बाद्शा के पास किला तूटने की सूचना भेजी बाद्शा को अपने कही हुई बात याद आ गए इसलिए उन्होंने दूट को उसकी साख्यों सहित दर्बार में बुला कर बोला आपको अपने बाद्शा का आशेय विदित होगा और अब उसका उत्तर भी तुमने समझ लिया है यदि ना समझा हो तू सुनो मैं उसे और भी स्पस्ट किये देता हूँ देखो तुम लोग गर्णा में केवल सौ हो और तुम्हारी आह से ऐसे सुधन के लिए धह गए फिर जहां हजारों मनुष पर अत्याचार हो रहा हो महा की बाच्चा की आयू कैसे बढ़ेगी उसकी तो आयू घट्ती ही चली जाएगी और लोगों की आह से उसका शीगर ही पतन हो जाएगा हमारे राज्ज में अत्याचार नहीं होता गरीब प्रजा पर अत्याचार ना करना और भली भाती पूशण करना ही आयू वर्दिक व्रिक्ष है बाकी सारी बातें मिध्या है इस प्रकार समझा बुजा कर और उनका राहा घर्जबे दिया उन्होंने पूर्गिस्तान में पहुच कर यहां की सारी बातें अपनी बाच्चा को समझाएं अखुबर की सिक्षा लेकर बाच्चा दर्बारियों सहे उनकी भूरी भूरी प्रशंचा करने लगे तो प्यारे बच्चों, कैसी लगी आपको यह कहानी? आशा करती हूँ आप सब को यह कहानी पसंद आई होगी मैं आप सबसे जल्द मिलूँगी एक और मज़ेदार कहानी के साथ